जिस व्यक्ति पर कर्जा बहुत ज्यादा मात्रा में हो जाता है और कर्जा चूकता नहीं है आप बहुत प्रयास कर लिए करोड़ों रुपे का कर्जा हो गया यहां से लिया वहां दिया वहां से उठाया वहां दिया वहां से उठाया वहां दिया तो निवेदने कभी मुका लगे करचा मुक्ति के लिए सारे ब्रच्छों में अगर कोई स्त्रेश्ट ब्रच्छ माना गया तो मोगे से निभेदन करुँगा आपको कर्जा हो गया है बहुत ज्यादा कर्जा हो तो थोड़े दिन बढ़के पेड़के नीचे आप बटकेश्वर महादेओ के लिए एक लोटा पानी उसमें थोड़ा सा पिसा हुआ चावल पीस के गला लेना चावल को और पीस पीस के उस पानी में मिला लिनाा और मिलाकर उसमें थोड़ी सी हल्दी पिसी हुई डालकर बट बढ़के पीडे के नीचे अपनी कामना करकर जो कजा हुआ है उस करजे का भान δेते हुए इसमन देते हुए कर दें महाराजけれं दो या तीन सुमभर ऐक ही जगापर करना थीन स 없다 महीं से बढ़के पीड़की फाड़ी सी जड़ियर जड़ है और उस जड़ बटक कर रखो वो जड़ जैसे बड़का पेड़ विस्तार होता है पानी गिरे ना गिरे जल वरिष्टी हो ना ओ गर्मी पड़े ना पड़े उसको कोई परक नहीं पड़ता बड़का ब्रच आप रूप पहलता जाता उसकी जड़ें अपने आप प्रबल होती है उसी तरह य जड़ आपके पास में रखी है एक महीना दो महीना तीन महीना तक तो यह जड़ अपने आप लच्चमी को पकड़कर खीच कर लाती है और करजे से मुक्त कर दे बटकिश्वर महादेव का इसमन्ण सुक का देना हो